हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? उम्मीद है आप सब लोग बढ़िया होंगे। तो आज है 15 जनवरी 2024 से Chhattisgarh से जितने भी महत्वपूर्ण करंट अफेयर बनते हैं उसको इस video में हम देखेंगे। और साथ ही इस video का पीडीएफ आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ के प्राप्त कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा हूँ। किस जिले में महिला लखपति दीदी पहल की शुरुआत की गई है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, दंतेवाड़ा, बस्तर, सुकमा, सूरजपुर। इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, दंतेवाड़ा जिला में लखपति दीदी की पहल की शुरुआत की गई है। अब दंतेवाड़ा जिला की बात आई है तो दंतेवाड़ा के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। स्थापना उन्नीस सौ अंठानवे, जिला मुख्यालय दंतेवाड़ा। दंतेवाड़ा दक्षिण बस्तर दंतेवाड़ा में बसा है। डंकनी सकनी नदी के किनारे यह बसा है। लौह अयस्क बैलाडीला उन्नीस सौ अड़सठ में एनएमडीसी द्वारा खनन प्रारंभ विशाखापट्टनम बंदरगाह द्वारा किया जाता है। जापान को लौह अयस्क हेमेटाइट किस्म की जो यहीं से भेजा जाता है। टीन अयस्क का भंडारण है, बरचेली न्यूरेलियम भंडारण है, बचेली पिस यहीं से प्राप्त किया जाते हैं। दंतेश्वरी मंदिर का निर्माण अमनदेव काकतीय वंश द्वारा करवाया गया है। बारसूर छिंदक नागवंशी शासकों की राजधानी रही है। प्रसिद्ध मंदिर मामा भांजा मंदिर, बत्तीसवां मंदिर, चंद्रतीतेश्वर मंदिर, ये कहाँ है सब? तो दंतेवाड़ा जिला में स्थित है। बोधघाट परियोजना इंद्रावती नदी पर प्रस्तावित है। राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच एक सौ तिरसठ तिरसठ ए सबसे छोटा राजमार्ग है। सूरतगढ़ जलप्रपात, नंदी पर्वत, राज पर्वत की पहाड़ी, ये सब कहाँ है? तो दंतेवाड़ा जिले में स्थित है। इस क्वेश्चन से आप इतना इंपॉर्टेंट फैक्ट को आप याद रखिए। Chhattisgarh लोक सेवा आयोग का नया सचिव किसे बनाया गया है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, भूपेंद्र कुमार मीणा, मनोज त्रिपाठी, मयंक श्रीवास्तव, अमनदीप खरे। इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, पुष्पेंद्र कुमार मीणा को बनाया गया है, लोक सेवा आयोग के सचिव बनाया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
हाल ही में इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों ने धान की एक नई किस्म विकसित की है, इसका नाम क्या रखा है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, देवभोग, संजीवनी, किसान, धानी। इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, संजीवनी रखा है। इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय में नई धान की जो किस्म की विकसित की है उसका नाम क्या रखा है? तो संजीवनी रखा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सभी के आंसर मैंने नीचे फिल कर दिया हूँ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। उड़ीसा में आयोजित राष्ट्रीय कराटे स्पर्धा में बस्तर जिले ने में कितने पदक जीते हैं? चार ऑप्शन दिए गए हैं, नौ पदक, आठ पदक, सात पदक, दस पदक। इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, नौ पदक जीते हैं। नौ में से एक स्वर्ण पदक है, चार कांस्य पदक और चार रजत पदक जीते हैं। टोटल कितने हो गए? तो नौ पदक जीते हैं। अब उड़ीसा, उड़ीसा में यह उड़ीसा के कटक में यह किया गया है, ठीक है, राष्ट्रीय कराटे स्पर्धा में, ठीक है। अपने chhattisgarh ने कितने पदक जीते हैं? तो टोटल नौ जीते हैं। अब बस्तर जिले की बात आई है तो बस्तर जिले के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं। इंद्रावती नदी बस्तर की जीवन रेखा, उद्गम रामपुर तैमूर मैगर पहाड़ी से हुआ है। बस्तर को सालवनों का द्वीप कहा जाता है। जलप्रपात चित्रकूट इंद्रावती नदी नदी पर, तीरथगढ़ मुनगाबहार नदी पर स्थित है। कांकेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान, गोचा पर्व आषाढ़ आषाढ़ माह में आयोजित किया जाता है। बस्तर का दशहरा विश्व में सर्वाधिक सर्वाधिक पचहत्तर दिनों तक यह मनाया जाता था, लेकिन अब इसको बढ़ा के एक सौ सात दिन कर दिया गया है। खनिज हीरा तोकपाल से, बॉक्साइट आसना तारपुर अबरक दरभा घाटी से प्राप्त किया जाता है। इस क्वेश्चन से आप इतना इंपॉर्टेंट फैक्ट को आप याद रखिए। ये video आप लोग को कैसा लगा दोस्तों कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। यदि मेरे इस video से यदि आपको हेल्पफुल मिला हो तब मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, like share comment. Thanks for watching INDIAGARH.